Bro, can you make a video on how to draw anime character using Loomis method?
तो ये बिल्कुल नॉर्मल लूमिस मेथड की तरह ही होता है। तुम्हें बस एक सर्कल बनाना है और उस सर्कल के लेफ्ट एंड राइट साइड को थोड़ा सा काट देना है उसके टू थर्ड साइड का, क्योंकि लेफ्ट एंड राइट साइड में हमारे हेड फ्लैट होते हैं। और फिर तुम्हें सर्कल के अंदर तीन इक्वल लाइंस को ड्रॉ करना है, हेयर लाइन, आईब्रो लाइन और नोज लाइन। तो यही चीज मैं ह्यूमन फेसेस को ड्रॉ करते टाइम भी यूज करता हूँ और anime फेसेस को ड्रॉ करते टाइम भी, क्योंकि जब तुम अगर ध्यान से देखोगे तो anime फेसेस भी काफी ज्यादा सिमिलर ही होते हैं नॉर्मल ह्यूमन फेस। तो इस वीडियो में मैं यही कहूंगा कि अगर तुम्हें लूमिस मेथड आता है तो तुम ईजिली anime को ड्रॉ कर सकते हो, उसमें कोई डिफरेंस नहीं। तो वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कर देना। मैं तुम्हें मिलूंगा अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।